Hello guys, welcome to Sagar robotics. तो आज के इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले मैंने पीवीसी शीट ले ली है। कैसे बनाई जाती है वो तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो चलो इसके ऊपर हम कुछ जल्दी जल्दी मार्किंग्स लगा लेते हैं। मैं बाद में आपको ये जो मार्किंग्स लगा रहा हूँ वो दिखाने भी वाला हूँ, तो आप भी मेरे लिए कुछ काम कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर सकते हो, ताकि इसी तरीके से आपको भी वीडियो मिलते रहेंगे और मेरे को भी थोड़ी बहुत मदद हो जाएगी। इस तरीके से मैंने एक यहाँ पे पीवीसी की शीट कट कर ली। अब इसके ऊपर हम कुछ मार्किंग्स लगा लेते हैं और उस मार्किंग को भी मैं आपको बाद में नाप के दिखाने वाला हूँ। बा-, नापने की क्या ज़रूरत मैं आपको दिखा ही रहा हूँ, लाइव दिखा रहा हूँ कि इसका क्या नाप है। तो चलो आप देख ही लो। तो बस इतने ही हमें इसके ऊपर मार्किंग लगाने थे, 2 2 4 2 2 इस तरीके से। और अब आपको सोल्डरिंग आयरन लेना है और इसके ऊपर ऐसे हीट करके इसको बेंड कर देना है, क्योंकि हम यहाँ पे कम से कम फेविक्विक के अंदर इसको बना रहे हैं और इसको डिजाइन जो है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर देने वाले हैं। तो चलो इसको इस तरीके से हम यहाँ पे गर्म करते करते ऐसे बेंड कर लेते हैं और इसका एक बॉक्स टाइप का चीज़ बना लेते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने फेविक्विक से इसको चिपका दिया और बीच में से एक थोड़ा सा पीवीसी शीट का टुकड़ा लगा दिया, जिससे क्या होगा कि ये काफ़ी मजबूती से चिपकेगा। अब इसके जो किनारे वो थोड़े ऊपर नीचे है, तो अब इनको भी हम यहाँ पर सैंड कर लेते हैं अच्छे से, जिससे कि ये स्मूथ हो जाए। तो चलो ये दोनों साइड से अच्छे से सैंड हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने जो पीवीसी शीट का टुकड़ा था उसको ले लिया और अब यहाँ पे हम ऐसे इस तरीके से मार्किंग लगा लेते हैं। काफ़ी कमाल की चीज़ बनने जा रही है और काफ़ी अच्छे से ये वर्क करने वाली है और आपके काफ़ी ज़्यादा काम आने वाली है, क्योंकि वैसे भी बारिश के दिन आने वाले, तो इन दिनों के अंदर लाइट की काफ़ी ज़्यादा समस्या आ जाती है, तो इसके अंदर ये चीज़ आपके काफ़ी ज़्यादा काम में आने वाली है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने इसको चिपका दिया और अब बल्ब होल्डर ले लिया। यह बल्ब होल्डर मैंने खुद बनाई है, अगर आपको इसकी वीडियो देखनी है तो description, I button, end screen आपको कहीं पे भी मिल सकती है, एक बार ज़रूर चेकआउट करना। फ्री में ये बल्ब होल्डर बन जाता है। तो देखो इस तरीके से मैंने कुछ छेद कर दिए, एक बल्ब होल्डर के लिए, चार्जिंग मॉड्यूल के लिए और स्विच के लिए। तो यहाँ पे मैं इस तरीके का एक S P S T switch लगाने वाला हूँ। तो सिंपली इस तरीके से यहाँ पे S P S T switch लग जाता है और एक चार्जिंग मॉड्यूल ले लिया। तो इसके ऊपर यहाँ पे बी प्लस और बी माइनस है, यहाँ पे हमें सीधे बैटरी के कनेक्शन करने हैं, वो तो आपको आगे पता लग जाएगा। तो चलो इस तरीके से यहाँ पे मैं जो टेप है उसको चिपका लेता हूँ, क्योंकि इस मॉड्यूल को हमें बॉक्स के अंदर अच्छे से चिपकाना भी है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैंने इसको चिपका दिया। अब रह गई हमारे होल्डर की बारी। तो ये जो होल्डर है ये उसी तरीके से बनाए हो, आप मार्केट का भी होल्डर यूज़ कर सकते हो। और अब इसको मैं यहाँ पे फेविक्विक से चिपका देता हूँ। तो अब इसके कनेक्शन, तो ये जो रेड वायर है इसके बीच में हम कट लगा देते और स्विच के दोनों टर्मिनल के साथ एक एक रेड वायर को सोल्डर कर देते। तो यहाँ पे मैंने थोड़े सी पहले सोल्डरिंग वायर लगा ली, जिससे कि अच्छे से सोल्डरिंग हो जाए। तो देखो इस तरीके से कनेक्शन कर देना है। कनेक्शन काफ़ी आसान है, सिर्फ पॉजिटिव और यहाँ पे सीधा बैटरी लग जाएगा।
तो अब चार्जिंग मॉड्यूल के लिए भी यहाँ पे मैंने दो वायरें ले ली, एक रेड और येलो। तो रेड जो है वो बी प्लस के साथ और येलो बी माइनस के साथ। अब यहाँ पे 3.7 वोल्ट की बैटरी ले ली, ये निगेटिव पॉजिटिव इसके ऊपर लिखा हुआ भी है। ये पॉजिटिव के साथ दोनों जो पॉजिटिव वाली वायरें थी बी प्लस और जो पॉजिटिव वाला स्विच का, और निगेटिव के साथ दोनों निगेटिव वाली वायरें लगा दी। बस इतना ही इसके अंदर कनेक्शन थे। अब इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा टेप लगा लेते हैं जिससे कि अंदर कहीं शॉर्ट सर्किट ना हो। और अभी भी यार अगर आप भूल गए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो अब इस बैटरी को यहाँ पे चिपका देते। आ गया क्या याद कर दिया क्या यार, जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, अगर नहीं तो अभी भी कर दो यार। तो चलो अब इस बैटरी को यहाँ पर हम चिपका देते हैं और अब इसकी सीधी टेस्टिंग ही होने वाली है, सिर्फ फ्रंट पैनल है वो बाकी है। तो अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो इसकी चार्जिंग टेस्ट ले लेते हैं कि किस प्रकार से चार्ज हो रहा है इसको चिपकाने से पहले ही, जिससे कि आपको अच्छे से पता लग जाए। तो चलो इसको मैं यहाँ पर कट कर लेता हूँ और ये जो पीस है इसको हम यहाँ पे चिपकाएंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ पे मैं चार्जिंग दिखा देता हूँ। तो देखो ऐसे ही आप इसको लगाओगे तो जो रेड एलईडी है वो जल रहा है क्योंकि बैटरी अभी डिस्चार्ज है। जैसे ही बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी तो येलो ग्रीन मतलब अपना ब्लू कलर के अंदर आ जाएगा एलईडी और अपने आप चार्जिंग कट ऑफ हो जाएगी, जिससे कि बैटरी सेफ रहेगी। तो अब इसको मैं यहाँ पे चिपका देता हूँ और चिपकाने के बाद अब इसकी फिनिशिंग कर देता हूँ। तो अब यहाँ पे मैंने एक बल्ब ले लिया पुराना सेवन वाट का, आप कोई भी बल्ब यहाँ पर ले सकते हो पुराना। तो इसको आपको इस तरीके से खोल लेना है क्योंकि ये ऐसा जो होता है 220 वोल्ट का बल्ब होता है और ये नहीं जलने वाला इसके ऊपर। और वैसे भी ये जो बल्ब है ये अभी ख़राब हो चुका है, किसी भी काम का नहीं है, जल चुका है। तो अब इसी का हम यूज़ करके एक अच्छा नया बल्ब बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे इसको हम रख देते हैं, कहीं बाद में काम आ जाए। उसके बाद आपको इस डिस्क को ऐसे निकाल लेना है और इन दोनों पॉइंट को गर्म करके यहाँ पे सोल्डरिंग आयरन से जो इसके अंदर की पीसीबी है उसको हटा लेना है, क्योंकि उसका हमें फ़िलहाल कोई भी यहाँ पर काम नहीं है। तो चलो इसको मैं यहाँ से गर्म करके निकाल लेता हूँ। तो ये इस तरीके का सर्किट है, इसके ऊपर के कंपोनेंट हमें बाद में काम आ सकते हैं। तो अब यहाँ पे मैंने एक ऐसी हाई ब्राइटनेस वाली 4 वोल्ट के ऊपर जलने वाली पीसीबी ले ली। तो ये 3.7 वोल्ट से लेके 5 वोल्ट तक अच्छे से वर्क कर जाती है। तो इसको हम यहाँ पर लगाने वाले हैं। तो इसका जो एक होल है स्क्रू का वो आ जा रहा है, तो इसी के अंदर मैं स्क्रू को लगा दे रहा हूँ। अगर नहीं तो आप फेविक्विक से भी लगा सकते हो। तो अब इसकी दोनों वायरें आपको पीछे की साइड में यहाँ पे सोल्डर कर देनी है। तो ये इस तरीके से सोल्डर हो चुका है और अब इसके अंदर हम इसको ऐसे बिठा देते हैं फिर से, और जो ऊपर का कैप है उसको भी लगा देते हैं। तो अब हमारा बल्ब भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और इन्वर्टर होल्डर भी कंप्लीट हो चुका है। तो देखो कितना प्यारा और कितना बढ़िया यहाँ पर ये लग रहा है। यहाँ से तो आप चार्ज कर सकते हो, मैंने पहले ही बता दिया। अब आपको दो बातें याद रखनी है। पहली बात तो ये जो बल्ब है इसको अगर आप उल्टा लगाते हो तो ये नहीं जलने वाला।
इसको आपको डायरेक्शन के अंदर लगाना, मतलब इस बल्ब के साथ पॉजिटिव नेगेटिव है इसलिए ये उल्टा सीधा नहीं जलने वाला। मैं आपको वैसे लगा कर भी दिखा देता हूँ। और जो दूसरी बात है कि आपको इसको कभी भी बिजली के अंदर नहीं लगाना है, वरना जो बल्ब है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये 3.7 वोल्ट से 5 वोल्ट तक चलने वाला है, यह 220 वोल्ट के ऊपर ख़राब हो जाएगा। आपको इसी दो बातों का याद रखना है कि इसको उल्टा सीधा नहीं चलाना है, ये नहीं चलेगा, और दूसरा 220 वोल्ट से नहीं चलाना है। तो देखो हमारा जो बल्ब इन्वर्टर होल्डर है काफ़ी बढ़िया से वर्क कर रहा है और कितना ज़्यादा ब्राइट है ये। मैं अभी जो स्टूडियो की लाइट है उसको ऑफ कर देता हूँ और आपको इसकी ब्राइटनेस दिखा देता हूँ। तो देखो मैंने स्टूडियो की लाइट ऑफ कर दी और अब इसको चला दिया, तो देखो कितना ज़्यादा यहाँ पर ये ब्राइट चल रहा है। तो हमारा जो emergency light है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर वर्क भी कर रहा है और इसका बैकअप भी काफ़ी बढ़िया होने वाला है। मतलब ये आपको दो सौ ढाई घंटे तक का काफ़ी आराम से अच्छे से बैकअप दे देगा एक बार चार्ज करने के ऊपर, और काफ़ी सिंपल भी है इसको बनाना। तो अभी भी आप यार इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।